शुरू करते हैं आपकी worksheet नंबर 136। तो ये आपकी इंग्लिश की worksheet है, आप लोग पहले से अच्छे से लेबल कर लेंगे, डेट डाल देंगे, अपना नाम, अपने टीचर का नाम और क्लास अपना लिख लेंगे। ठीक है, अब क्या लिखा है, look at the picture given below. ये नीचे पिक्चर्स दी गई हैं, इनको ध्यानपूर्वक देखिए। Identify the initial sound of their names, और इनके नाम का शुरू होने वाला पहला जो शब्द है उसको पहचानिए, पहले अक्षर को पहचानिए। तो देखिए क्या लिखा है, yak, Y for yak, Y for yacht. उसके बाद क्या लिखा है आपका, वाई फॉर यार्न, फिर Z for zero, Z for zebra and Z for zoo. तो आपने देखा यहाँ आपने पढ़ा वाई जो कि कैपिटल लेटर में ऐसे और स्मॉल लेटर में ऐसे बनता है, और यहाँ आपने जेड पढ़ा तो कैपिटल लेटर में थ्री लाइन में बनता है और स्मॉल लेटर में टू लाइन में बनता है, या इसको स्मॉल जेड को हम इस तरह से भी बना सकते हैं। ठीक है, तो आप इसे लिख लेंगे। तो देखिए यहाँ क्या लिखा है, yes all these words are starting with the with the same sound Y, यानी ये तीनों वर्ड्स एक ही साउंड से स्टार्ट हो रहे हैं जो है वाई। और जबकि ग्रीट, बिल्कुल ठीक, बहुत अच्छे, the all words are starting with the same sound of Z, यानी ये जो वर्ड्स है ये सारे जेड से स्टार्ट हो रहे हैं। आगे क्या लिखा है देखिए, look at the information of letters below. यहाँ पे आपको इन्फॉर्मेशन दी गई है लेटर्स की, and also read the picture given below and find out the initial sound their name. अब आपको यहाँ पे पिक्चर्स भी दी गई हैं, उनकी इनिशियल नेम भी आपको फाइंड आउट करना है। तो देखिए यहाँ सिंपल है, यहाँ आपको वाई बनाना सिखाया गया है, ये देखिए इस तरह से। ठीक है, तो वाई से यो यो, येलो कलर, योगा और योक। वाई जो अंडा होता है ना, एग, उसके बीच में जो वाइट जर्दी होती है उसको यॉक कहते हैं। ठीक है, इसके बाद क्या है, जेड फॉर जेब्रा, तो यहाँ आपको दोनों जेड बताए गए हैं, तो जेड से जेब्रा, जेड से जिप और जेड से जिगजैग। जो आपकी ऐसे टेढ़ी मेढ़ी लकीर होती है ना, इसे जिगजैग कहते हैं। तो आप इसको लिख सकते हैं आसानी से, ऐसे ही बना लेंगे। अब यहाँ आपको प्रैक्टिस के लिए देखिए दिखाया गया है कि बड़ा वाई ऊपर की तीन लाइनों में लिखा जाता है और बड़ा जेड भी ऊपर की ही तीन लाइनों में लिखा जाता है। यहाँ स्पेस कम है इसलिए मेरा थोड़ा सा ऊपर नीचे निकल रहा है, आप इसे सही कर लेंगे। वाई नीचे की दो लाइनों में लिखा जाता है, जेड बीच की दो लाइनों में लिखा जाता है। ठीक है, तो आप लोग इसे आसानी से लिख सकते हैं। इसके अलावा वाई को हम लोग इस स्टाइल से भी बना सकते हैं और जेड को हम लोग इस स्टाइल से भी बना सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो देखिए यहाँ लिखा है circle the picture starting Y sound, यानी उन सब पिक्चर्स को सर्कल करो जो वाई से स्टार्ट होते हैं, and cross the starting Z. ठीक है, और जो जेड से स्टार्ट होते हैं उनको क्रॉस बनाओ। तो देखिए जेड से ज़ीरो, वाई से याक, जेड से जेब्रा, जेड से जिप और वाई से योगा। तो आपके तीन जेड से हैं और दो वाई से आप लोग कर लेंगे। चलिए तो आज की worksheet को हम ये ख़त्म करते हैं। तो आज की वीडियो में बस इतने ही। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करें। अगर अभी तक आपने हमारे Channel को सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ हमारे Channel को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.